Hello friends, welcome to Conceptholic, the right place to get your concepts cleared. तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि एक prestress concrete बीम पर कौन कौन से स्ट्रेसेस एक्ट करते हैं और उन स्ट्रेसेस को कैसे फाइंड करते हैं। और लास्ट में हमने एक रेक्टेंगुलर सेक्शन का बीम लिया था और उस पर स्ट्रेस एनालिसिस किया था और उसका स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम भी बनाया था। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक prestress concrete I section beam को कैसे एनालाइज करेंगे और उस पर कौन कौन से स्ट्रेसेस एक्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है क्वेश्चन, मैं क्वेश्चन रीड करता हूं और आपको समझाता हूं कि वो क्या क्या पूछ रहा है। An unsymmetrical I section beam is used to support an imposed load of two kilonewton per meter over a span of eight meter. The sectional details are top flange three hundred millimeters wide and sixty millimeters thick, bottom flange one hundred millimeters wide and sixty millimeters thick, thickness of the web is eighty millimeters, overall depth of the beam is four hundred millimeters. At the center of the span, the effective pre-stressing force of one hundred kilonewton is located at fifty millimeters from the soffit of the beam. Estimate the stresses at the center of span section of the beam for the following load conditions. First, pre-stress plus self-weight. Second, pre-stress plus self-weight plus live load. तो क्वेश्चन रीड करके हम इतना तो समझ गए कि एक prestress concrete बीम है जिसका क्रॉस सेक्शन एक I section है और उस पर हमें स्ट्रेसेस निकालने हैं दो स्टेजेस में। सबसे पहले स्टेज में हमें सिर्फ prestress plus self weight consider करना है और सेकेंड स्टेज में prestress plus self weight plus live load consider करना है। तो चलिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ऐसे क्वेश्चंस में सबसे पहले हम डायग्राम बना लेते हैं ताकि उसकी एनालिसिस इजी हो। तो सबसे पहले क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक prestress concrete बीम है कुछ इस तरह का और उसके ऊपर टू किलो न्यूटन पर मीटर का लाइव लोड लग रहा है और और बोल रहा है कि उसका स्पैन कुछ एट मीटर का है, उसकी लंबाई एट मीटर है। आगे क्वेश्चन में दिया गया है कि उसका क्रॉस सेक्शन कैसा है। तो क्वेश्चन के हिसाब से the sectional details are top flange is three hundred mm wide, तो इसका टॉप फ्लैंज कुछ इस तरह से है, three hundred mm wide and sixty mm deep. इसकी थिकनेस सिक्सटी एम एम है और ये विड्थ जो है उसकी वो है थ्री हंड्रेड एम एम। उसके बाद बोल रहा है क्वेश्चन में कि bottom flange is hundred mm wide and sixty mm thick, तो उसका बॉटम फ्लैंज कुछ इस तरह से होगा। यहाँ पे ये होगा आपका सिक्सटी एम एम थिक और यहाँ पे भी थ्री हंड्रेड एम एम wide. उसके बाद उसके वेब के बारे में बोल रहा है कि ये जो वेब का थिकनेस है वो कुछ अस्सी एम एम है, और अंत में दिया है कि उसकी ओवरऑल डेप्थ, ओवरऑल डेप्थ मतलब इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक की डेप्थ चार सौ एम एम है। तो हम लोग वेब का डेप्थ निकाल सकते हैं। इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक का डेप्थ चार सौ एम एम है, तो वेब का डेप्थ क्या होगा, चार सौ total depth minus this depth sixty minus this depth sixty. तो ये बेसिकली आपका हो गया दो सौ अस्सी एम एम। तो यहाँ पे क्रॉस सेक्शन इसका तैयार है। उसके बाद क्वेश्चन में उसने ये भी बोला था कि at the centre of the span, centre of the span मतलब स्पैन को अगर हम बीच में से कट करेंगे तो वहां पे बोला था कि एक प्रीस्ट्रेसिंग फोर्स है, मतलब एक प्रीस्ट्रेसिंग टेंडन है fifty M M from the bottom. एक प्रीस्ट्रेसिंग टेंडन लोकेटेड है fifty M M from the soffit of the beam, soffit मतलब बॉटम ऑफ the beam, और ये हंड्रेड किलो न्यूटन का प्रीस्ट्रेसिंग फोर्स कैरी कर रहा है। ठीक है, अगर सेंटर पे हमने सेक्शन काटा तो एक प्रीस्ट्रेसिंग टेंडन हमें दिखेगा जो कि फिफ्टी एम एम पे होगा सॉफिट से, और उस वो एक हंड्रेड किलो न्यूटन का प्रीस्ट्रेसिंग फोर्स कैरी कर रहा होगा। तो इतना सब गिवन डेटा था। अभी जैसा कि हमें पता है और दिख रहा है कि ये एक अनसिमेट्रिकल I section है, इसलिए इसका न्यूट्रल एक्सिस सेंटर पे नहीं होगा। तो इसका न्यूट्रल एक्सिस हमें पहले निकालना पड़ेगा। तो न्यूट्रल एक्सिस निकालने के लिए हम अपना वही सॉम का कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, वाई बार बॉटम। सबसे पहले हम एक लाइन फिक्स कर देंगे कुछ इस तरह से, और हम सारे डिस्टेंसेस इस लाइन से लेंगे। तो वाई बार बॉटम का फॉर्मूला क्या था, summation of area into C G upon summation of area. तो चलिए शुरू करते हैं इसका। सबसे पहले एरिया, सबसे पहले बॉटम फ्लैंज से शुरू करेंगे। तो बॉटम फ्लैंज का एरिया कितना होगा, इसकी थिकनेस है सिक्सटी एम एम और इसकी विड्थ है थ्री हंड्रेड एम एम। तो three hundred into sixty into C G का डिस्टेंस। तो जैसा कि हमें पता है ये बॉटम फ्लैंज एक रेक्टेंगुलर सेक्शन है, तो इसका सी जी कुछ हाफ पे आएगा। तो इसका डिस्टेंस कितना हो गया यहाँ से thirty M M, point one one से इसका डिस्टेंस हो गया थर्टी एम एम, क्योंकि हाफ पे आएगा थर्टी प्लस। अब वेब का लेंगे तो वेब का एरिया कितना है टू एटी इंटू ये two eighty into this one is eighty. अब इसका सी जी यहाँ से कुछ यहाँ से वन फोर्टी एम एम पे होगा कुछ इस तरह से।
लेकिन हमें सी जी का डिस्टेंस कहाँ से चाहिए, पॉइंट वन वन से चाहिए। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा, one forty plus sixty which is two hundred mm plus top flange. Top flange का एरिया तो थ्री हंड्रेड एम एम इसकी विड्थ है, इंटू सिक्सटी एम एम इसकी डेप्थ है, इंटू अब इसका सी जी भी इस पॉइंट से हाफ पे होगा, मतलब कुछ थर्टी एम एम पे होगा। तो हमें एक्चुअली में इसका सी जी का डिस्टेंस कहाँ से चाहिए, पॉइंट वन वन से चाहिए। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा, डायरेक्ट कैलकुलेट करते हैं, सिक्सटी एम एम यहाँ से लेके यहाँ तक plus two eighty M M, यहाँ पर पहुंच गए हम लोग। तो sixty plus two eighty is three forty plus thirty is three seventy M M. तो ये कुछ three seventy divide by summation of area तो काफी सिंपल है, बॉटम फ्लैंज का direct three hundred into sixty plus web का two eighty into eighty plus top flange का थ्री हंड्रेड इंटू सिक्सटी। तो ये वाई बार बॉटम की वैल्यू कुछ आती है two forty three point nine seven mm. ठीक है, तो बेसिकली हमने इसका न्यूट्रल एक्सिस लोकेट कर लिया है। तो जैसा कि हमें दिख रहा है इसका न्यूट्रल एक्सिस बॉटम से two forty three point nine seven mm पे है, मतलब ये इसके सेंटर पे थोड़ा ऊपर की तरफ है, जो कि होना भी चाहिए क्योंकि इसका जो टॉप फ्लैंज है वो बॉटम फ्लैंज से मोटा है। इसका मतलब इसका सी जी थोड़ा ऊपर की तरफ इंक्लाइंड होना चाहिए। अभी इसका ओवरऑल डेप्थ कितना था, फोर हंड्रेड एम एम, तो इसका सेंटर किधर आएगा, टू हंड्रेड एम एम पे। लेकिन इसका जो न्यूट्रल एक्सिस है हमें इधर से दिख रहा है ये नीचे से two forty three M M पे है, मतलब थोड़ा ऊपर की तरफ शिफ्टेड है। तो हमारा आंसर जो आया वो करेक्ट है हम बोल सकते हैं, क्योंकि इसका न्यूट्रल एक्सिस ऊपर की तरफ ही होना चाहिए क्योंकि इसका टॉप फ्लैंज बॉटम से थोड़ा मोटा है। ठीक है, I hope I am clear. तो इसके बाद इसका हम लोग न्यूट्रल एक्सिस कुछ बना देते हैं, इस तरह से इसका न्यूट्रल एक्सिस होगा और ये डिस्टेंस जो अभी हम लोग कैलकुलेट की ये होगी two forty three point nine seven mm। और लगे हाथ इसका न्यूट्रल एक्सिस और टॉप टॉप से न्यूट्रल एक्सिस का डिस्टेंस भी निकाल लेते हैं। तो वाई बार टॉप कितना होगा, total depth four hundred mm minus two forty three point nine seven कर देंगे तो वाई बार टॉप मिल जाएगा हम लोग को। ये डिस्टेंस आपकी आती है one fifty six point zero three mm। तो this distance is one fifty six point zero three mm. ठीक है, अभी हमने न्यूट्रल एक्सिस को लोकेट कर लिया। तो चलिए अभी हम आगे का करते हैं, इसका एक्सेंट्रिसिटी एक्सेंट्रिसिटी निकालते हैं। तो एक्सेंट्रिसिटी क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था, एक्सेंट्रिसिटी हमेशा न्यूट्रल एक्सिस से मेजर करते हैं और एक्सेंट्रिसिटी मतलब न्यूट्रल एक्सिस से ये प्रीस्ट्रेसिंग जो टेंडन है उसका डिस्टेंस कितना होगा। बेसिकली हमें ये डिस्टेंस चाहिए, न्यूट्रल एक्सिस से प्रीस्ट्रेसिंग टेंडन का डिस्टेंस। तो हमें पता है न्यूट्रल एक्सिस का वन वन से डिस्टेंस कितना है, two forty three point nine seven और इस टेंडन का भी वन वन से डिस्टेंस कितना है, ये वाला डिस्टेंस फिफ्टी एम एम। तो हम लोग ये डिस्टेंस को ये डिस्टेंस से माइनस करेंगे तो हमें ये डिस्टेंस मिल जाएगा। तो इस केस में एक्सेंट्रिसिटी आपकी आ रही है one ninety three point nine seven mm. अब इस बीम का हम क्रॉस सेक्शन एरिया भी निकाल के रखते हैं, आगे हमें स्ट्रेसेस वगैरह निकालने में ये जरूरत पड़ेगा। क्रॉस सेक्शन एरिया हम इसका स्क्वायर मीटर में निकाल के रखते हैं। तो सबसे पहले इसका जो बॉटम फ्लैंज का एरिया है वो निकालेंगे। तो थ्री हंड्रेड एम एम है, थ्री हंड्रेड मतलब point three metre into sixty mm है मतलब zero point zero six metre plus ये वाला इसका डिस्टेंस था टू एटी एम एम मतलब point two eight metre into ये वाला डिस्टेंस था उसका एटी एम एम मतलब zero point zero eight metre plus top flange का पॉइंट थ्री इंटू ये वाला डिस्टेंस सिक्सटी एम एम मतलब जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। तो इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कुछ zero point zero four six four metre square आ रहा है। ठीक है, हमने इसका एक्सेंट्रिसिटी और क्रॉस सेक्शन एरिया भी निकाल लिया है। तो चलिए आगे का स्टेप देखते हैं और हम इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालते हैं। मोमेंट ऑफ इनर्शिया I होता है, हम इसका आई निकालते हैं। तो जैसा कि हमें पता है कि ये एक रेक्टेंगुलर सेक्शन होगा, उसका moment of inertia about C G, अगर ये बी है और ये डी है तो अबाउट सी जी होता है B D cube by twelve. तो इस कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे हम लोग यहाँ पे, और पैरेलल एक्सिस थ्योरम भी यूज करेंगे। मैं आपको समझाता हूँ कि कैसे निकालेंगे इस पूरे सेक्शन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले बॉटम का। तो बॉटम के लिए इसका इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है अबाउट this axis, about उसके सी जी पे क्या होगा, B D cube by twelve. तो हमेशा याद रखिए बी मतलब क्या होता है, वो वाला डिस्टेंस जो कि न्यूट्रल एक्सिस को पैरेलल है, ठीक है, उसको बी बोलते हैं। तो यहाँ पे three hundred B into D आपका sixty M M B D cube by twelve. अब ये जो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो अबाउट this axis है, इस पर्टिकुलर फ्लैंज के सी जी के अबाउट है, लेकिन हमें निकालना कहाँ पे है, हमें इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट निकालना है। तो उसके लिए हम इसमें a into H square वाला टर्म भी ऐड करते हैं। तो वो क्या होता है, a मतलब बेसिकली एरिया होगा, तो एरिया किसका लेंगे, बॉटम फ्लैंज को कंसिडर कर रहे हैं तो बॉटम फ्लैंज का एरिया लेंगे। तो ये आपका हो जाता है three hundred into sixty into H. क्या होता है, एच मतलब ये जो न्यूट्रल एक्सिस पूरे सेक्शन का जो न्यूट्रल एक्सिस है उसके बीच में और जो इस छोटे से बॉटम फ्लैंज है उसके न्यूट्रल एक्सिस मतलब उसके सी जी के बीच का डिस्टेंस होता है हमारा एच, मतलब distance between this neutral axis and the C G of this bottom flange, मतलब बेसिकली ये वाला डिस्टेंस आपका एच होता है। ये आप हमेशा याद रखिए। तो ये डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, सबसे पहले हमें पता है न्यूट्रल एक्सिस वन वन से कितने पे है, two forty three point nine seven, और इसका जो सी जी है वो वन वन से कितने पे है, थर्टी एम एम, क्योंकि ये सिक्सटी एम एम है तो इसका सी जी हाफ पे होगा थर्टी एम एम। तो बेसिकली this में से ये माइनस कर देंगे तो हम लोग को ये मिल जाएगा। तो इनटू आपका हो जाएगा two forty three point nine seven ये वाला डिस्टेंस माइनस ये छोटू सा डिस्टेंस थर्टी, इसका होल स्क्वायर। ठीक है, क्लियर है। अब वेब की बात करते हैं तो वेब के लिए B D cube by twelve क्या होगा, न्यूट्रल एक्सिस को पैरेलल इसकी जो विड्थ है वो कितनी है, एटी एम एम, तो B is eighty M M into D, D मतलब आपका ये वाला डिस्टेंस टू एटी का cube divide by twelve plus A into H square. अब यहाँ पे एरिया कितना है आपका, वो तो सिंपल है, two eighty into eighty into H square. अब देखिए इसका जो न्यूट्रल एक्सिस है, मतलब इसका जो सीजी है, इस वेब का जो सीजी है वो यहाँ से कुछ वन फोर्टी एम एम पे है। ठीक है, तो एच बेसिकली हमारा क्या हो गया, ये वाला डिस्टेंस, ये पूरे सेक्शन का न्यूट्रल एक्सिस और इस छोटे से वेब का जो सीजी है उसका डिस्टेंस जो होता है वो होता है हमारा एच। तो ये बेसिकली एच है। तो ये एच कैसे निकालेंगे, सेम कॉन्सेप्ट वापस यूज करेंगे। हमें पता है कि न्यूट्रल एक्सिस का वन वन से डिस्टेंस कितना है, two forty three point nine seven M M minus हम निकालेंगे कि इसका जो इस वेब का जो पर्टिकुलर सीजी है उसका डिस्टेंस वन वन से किधर है। तो हमें पता है कि इस वेब का सीजी है उसका डिस्टेंस इस पॉइंट से वन फोर्टी एम एम पे है, तो वन वन से कितना होगा, one forty plus sixty which is two hundred M M, इसका होल स्क्वायर। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद इस टॉप फ्लैंज का देखेंगे, इसका B D cube by twelve तो अभी सिंपल है, हम समझ गए हैं, three hundred into sixty cube by twelve plus A into H square, तो एरिया भी सिंपल है, इंटू एच स्क्वायर। अब इसका जो सीजी है, इस पर्टिकुलर का सीजी है वो इस पॉइंट से थर्टी एम एम पे है, हमने ऑलरेडी लिखा है। तो हमें अभी क्या करना पड़ेगा, two forty three point nine seven ये वाला डिस्टेंस माइनस इसका सीजी इधर से किधर होगा, इधर से कितने डिस्टेंस पे होगा, sixty plus two eighty which is three forty plus thirty which is three seventy M M. ठीक है, तो आप ये हमेशा ये कन्वेंशन याद रखिए, सब डिस्टेंस आप नीचे से लोगे तो कभी कंफ्यूज नहीं होगे। अब जैसे कि ये पर्टिकुलर डिस्टेंस है ये नेगेटिव आ रहा है, लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उसका स्क्वायर ही होने वाला है तो वो पॉजिटिव ही हो जाएगा। ठीक है, तो इस केस में भी हमने सेम कॉन्सेप्ट यूज किया, पहले जो न्यूट्रल एक्सिस है उसका डिस्टेंस वन वन से लिखा जो भी है वो, और उसके बाद उसका जो पर्टिकुलर का सीजी है उसका डिस्टेंस भी हमने वन वन से लिखा और बाद में दोनों को माइनस कर दिया, तो बेसिकली हम लोग को ये वाला डिस्टेंस मिल गया। ठीक है, तो अगर आई ऐसे कैलकुलेट किया जाए तो आई का वैल्यू आता है seven fifty seven point four six into ten raise to six M M raise to four. तो लगे हाथ इसका सेक्शन मॉडुलस भी निकाल लेते हैं। तो जैसे कि लास्ट लेक्चर में हमने देखा था सेक्शन मॉडुलस क्या होता है, आई बाई वाई। तो जेड टॉप क्या होगा, सेक्शन मॉडुलस टॉप के साइड वाला क्या होगा, आई बाई वाई टॉप। तो आई हमने निकाला ही है पहले से seven fifty seven point four six into ten to the power six upon Y top, मतलब ये वाला डिस्टेंस जो कि है आपका one fifty six point zero three, तो इसकी वैल्यू आपकी आ रही है four point eight five into ten to the power six M M cube.
सिमिलरली जेड बॉटम क्या होगा, आई अपॉन वाई बॉटम, तो इसकी वैल्यू कुछ हो जाएगी seven fifty seven point four six into ten to the power six upon Y bottom, मतलब ये वाली डिस्टेंस जो कि है two forty three point nine seven, तो इसकी वैल्यू कुछ आपकी आती है three point one zero into ten to the power six M M cube. ठीक है, तो हमने इसका सेक्शन मॉडुलस टॉप और बॉटम भी निकाल लिया। तो तो अगला स्टेप हमारा ये होगा कि डेड लोड और लाइव लोड मोमेंट्स निकालेंगे। तो सबसे पहले डेड लोड मोमेंट इसका क्या होगा, क्योंकि क्वेश्चन में हमें ये नहीं दिया था कि ये two kilonewton metre two kilonewton per metre का जो लोड है वो इंक्लूडिंग डेड वेट है या नहीं, तो हम ये मानेंगे कि डेड वेट हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो डेड वेट का फॉर्मूला है, जैसे कि हमें पता है कि डेड वेट, पहले मैं इसका स्पैन एट मीटर है वो बना देता हूँ। तो डेड वेट का फॉर्मूला होता है एरिया, इसका क्रॉस सेक्शन एरिया जो भी होगा वो इनटू डेंसिटी ऑफ concrete. तो यहाँ पे एक गौर रखने वाली बात ये है कि जो डेंसिटी ऑफ concrete हम लेते हैं, अगर ये आर सी सी स्ट्रक्चर होता, कोई भी आर सी सी स्ट्रक्चर होता तो डेंसिटी ऑफ concrete हम लेते हैं twenty five kilonewton per metre cube, और जब prestress concrete होता है तो हम डेंसिटी लेते हैं twenty four kilonewton per metre cube. ये होता है आपका आर सी सी के लिए और ये होता है आपका prestress concrete के लिए। हमेशा याद रखिए, आर सी सी के लिए डेंसिटी ऑफ concrete होता है twenty five kilonewton per metre cube और prestress concrete के लिए डेंसिटी ऑफ concrete होता है twenty four kilonewton per metre cube. तो इस केस में हम अभी तो prestress concrete से डील कर रहे हैं, तो हम डेंसिटी कितना लेंगे, twenty four kilonewton per metre cube, और एरिया जैसे कि हमने पहले भी कैलकुलेट करके रखा था zero point zero four six four metre square, तो डेड लोड है उसका वैल्यू हमें आता है कुछ one point one one three six kilonewton per metre. तो डेड लोड मोमेंट कितना हो जाएगा, W L square by eight, maximum moment simply supported beam में W L square by eight होता है, हमें ऑलरेडी पता है कुछ W L square by eight, तो ये डब्ल्यू एल मतलब एट का स्क्वायर डिवाइड बाय एट, तो इसकी वैल्यू कुछ आपकी आती है eight point nine zero eight eight kilonewton metre. Second हम निकालेंगे लाइव लोड मोमेंट जो भी होगा। लाइव लोड हमें दिया है कि टू किलो न्यूटन पर मीटर है, तो live load moment N Q क्या होगा, W L square by eight, W two है L eight square by eight, ये डायरेक्ट तो हमें दिख रहा है इधर से सिक्सटीन किलो न्यूटन मीटर हो जाएगा। ठीक है, तो अभी हमने सारे वैल्यूज निकाल लिए जो कि हमें लगेंगे। अब फाइनल हमारा काम एक ही बच गया है स्ट्रेसेस निकालने का। तो चलिए देखते हैं हम स्ट्रेसेस कैसे निकालेंगे।
ठीक है, अब हमें इस पे स्ट्रेसेस निकालना है। मैंने सारे वैल्यूज यहाँ पे लिख दिए जो हमने निकाले थे पहले। तो स्ट्रेसेस में जैसे कि हमने सबसे पहले देखा था, सबसे पहले होता है डायरेक्ट स्ट्रेस हम कैलकुलेट करते हैं। तो डायरेक्ट स्ट्रेस कुछ नहीं होता, डायरेक्ट फोर्स अपॉन एरिया, मतलब P, prestressing force upon cross sectional area. तो प्री स्ट्रेसिंग फोर्स क्वेश्चन में दिया गया था हंड्रेड किलो न्यूटन का है, तो hundred into ten raise to three newton upon area. Area हमने कैलकुलेट किया था zero point zero four six four, क्योंकि ये मीटर स्क्वायर में था, हमें इसे एम एम स्क्वायर में कैलकुलेट करना है, क्योंकि हम स्ट्रेसेस हमेशा न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में देंगे, ये हमेशा याद रखिए। तो यहाँ पे तो हमारा बेसिक कन्वर्जन वाला फंडा आएगा कि one metre is equal to one thousand M M, तो स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो one square metre is nothing but ten raise to six M M का स्क्वायर, इसका स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे डायरेक्ट हम लिख सकते हैं ten raise to six M M square. तो ये वैल्यू आपकी आती है कुछ two point one five five two newton per M M square. ये हो गया आपका डायरेक्ट स्ट्रेस का वैल्यू। अब सेकंड होती है हमारी बेंडिंग स्ट्रेस की वैल्यू। तो बेंडिंग स्ट्रेस जैसा कि हमने पहले देखा था तीन कारणों की वजह से आती है, एक प्री स्ट्रेसिंग मोमेंट, एक डेड लोड मोमेंट और एक लाइव लोड मोमेंट। तो सबसे पहले हम ड्यू टू प्री स्ट्रेस देखेंगे, प्री स्ट्रेसिंग मोमेंट के कारण जो बेंडिंग स्ट्रेस आएगा वो। तो इसमें सिग्मा टॉप क्या होगा? अब हमने देखा था हमेशा की तरह कि प्री स्ट्रेसिंग की वजह से बीम हमारी ऐसी कुछ रिफ्लेक्ट होती है, कुछ इस तरह से सैड फेस बनाती है, हॉगिंग मोमेंट होता है। तो हॉगिंग मोमेंट के कारण जो टॉप फाइबर्स है उस पर टेंशन आता है और जो बॉटम फाइबर्स है उस पर कंप्रेशन आता है। तो टेंशन मतलब प्रीस्ट्रेस concrete में टेंशन हम नेगेटिव लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस एम बाई जेड होता है सिग्मा का value, P E by Z top, ये हमने डिराइव किया था लास्ट लेक्चर में। तो is equal to minus hundred into ten raise to three newton into E की वैल्यू हमने फाइंड की थी one ninety three point nine seven divide by Z top. Z top की वैल्यू वहां पे है four point eight five into ten to the power six M M cube. तो इसकी वैल्यू डायरेक्ट हमें आ जाएगी minus four newton per M M square. Similarly sigma bottom क्या होगा यहाँ पे, plus P E by Z bottom plus Q, क्योंकि नीचे कंप्रेशन आता है, ठीक है। तो ये आपकी हो जाएगी plus hundred into ten to the power three into E की value one ninety three point nine seven upon इसकी बॉटम की वैल्यू है कुछ three point one zero into ten to the power six. तो ये वैल्यू इक्वल टू होके आती है कुछ plus six point two five seven one newton per M M square, ठीक है। ये ड्यू टू प्रीस्ट्रेस हमने निकाल लिया। अब सेकंड आता है आपका ड्यू टू डेड लोड।
तो due to dead load, dead load के कारण ये बीम कुछ ऐसा डिफ्लेक्ट होता है, स्माइलिंग फेस, नीचे आता है टेंशन, ऊपर आता है कंप्रेशन। तो सिग्मा टॉप ऊपर आता है कंप्रेशन, कंप्रेशन मतलब positive, plus M G by Z top. तो इसकी वैल्यू कुछ है आपकी eight point nine zero eight eight, ये किलो न्यूटन मीटर में है, डिवाइड बाय जेड टॉप आपका कितना था four point eight five into ten to the power six M M cube. अब इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, इस किलो न्यूटन मीटर को हम न्यूटन एम एम में कन्वर्ट करेंगे। तो अगर आपको ये पता नहीं है कॉन्सेप्ट तो इधर देख लीजिए कि इसका कन्वर्जन फैक्टर क्या होता है। तो फिर मैं इधर आपको बता देता हूँ कि जैसे अभी वन किलो न्यूटन मीटर है, इससे हमें न्यूटन एम एम में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले हम इस किलो को न्यूटन में कन्वर्ट करेंगे, किलो न्यूटन को न्यूटन में करेंगे। तो हमें पता है कि one kilo newton is ten to the power three newton, तो ये अभी ये न्यूटन मीटर में हो गया। उसके बाद इस मीटर को हम एम एम में कन्वर्ट करेंगे, तो हमें पता है कि one metre is ten raise to three M M. तो बेसिकली ये टोटल हो गया आपका ten raise to six newton M M. ये काफी इंपॉर्टेंट कन्वर्जन है, आपको याद रखना है ये कि one kilo newton metre is equal to ten raise to six newton M M. ठीक है, हमने देख लिया। तो इधर डायरेक्ट हम लिख सकते हैं eight eight into ten to the power six upon four point eight five into ten to the power six is equal to one point eight three six nine newton per M M square. Similarly इसका z bottom क्या हो जाएगा, माइनस साइन के साथ eight point nine zero eight eight into ten to the power six upon Z bottom, यहाँ पे हमने लिखा है three point one zero into ten to the power six. तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, कुछ minus two point eight seven three eight newton per M M square. ठीक है, ज़्यादा क्लियर है। तो अभी लास्ट वाला बचा है हमारा थर्ड वाला जो है ड्यू टू लाइव लोड। तो लाइव लोड के कारण भी ये भी इस तरह बेंड होगा, ऊपर कंप्रेशन नीचे टेंशन। तो सिग्मा टॉप आपका आ जाएगा पॉजिटिव, तो ये plus sixteen into ten to the power six upon three point one zero into ten to the power six. तो इसकी वैल्यू आपकी आती है कुछ three point two nine nine zero newton per M M square. Similarly sigma bottom आपका कितना हो जाएगा, माइनस, क्योंकि नीचे आता है tension, sixteen into ten to the power six upon three point one zero into ten to the power six is equal to minus five point one six one three newton per M M square.
ठीक है, तो ड्यू टू लाइव लोड भी हमने निकाल लिया। तो हमने सारे स्ट्रेसेस निकाल लिए, फर्स्ट डायरेक्ट स्ट्रेस और सेकंड बेंडिंग स्ट्रेस। वो भी बेंडिंग स्ट्रेस तीन कारण की वजह से, first prestress, second dead load और थर्ड लाइव लोड। ठीक है, तो अभी हमें फाइनल अपना काम करना है कि स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम प्लॉट करना है। हमने सारे कैलकुलेशंस कर दिए हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं वो कैसे करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन में हमें दिया था कि हमें दो कंडीशन के लिए स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम बनाना है। सबसे पहला prestress plus self weight और second prestress plus self weight plus live load. तो पहला मैं कंसिडर कर रहा हूँ prestress plus self weight. तो स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन में सबसे पहला हमारा आएगा डायरेक्ट स्ट्रेस। अब डायरेक्ट स्ट्रेस थ्रू आउट कंप्रेसिव रहता है, हम पहले देख चुके हैं। तो डायरेक्ट स्ट्रेस टोटल आपका पॉजिटिव रहेगा, यहाँ पे कुछ आपका टेंडन होगा, तो डायरेक्ट स्ट्रेस हम पूरे क्रॉस सेक्शन तक लेते हैं। तो डायरेक्ट स्ट्रेस आपका कुछ पॉजिटिव रहेगा और इसकी वैल्यू कुछ है आपकी two point one five five two. ठीक है, प्लस सेकेंड आपका आएगा due to prestress, bending stress due to prestress. तो इसकी वैल्यू कुछ ऊपर नेगेटिव आई थी और नीचे पॉजिटिव, नेगेटिव, पॉजिटिव। ये आपकी वैल्यू आई थी four newton per mm square और ये वैल्यू आपकी आई थी six point two five seven one newton per mm square. This is due to P into E, मैं लिख देता हूँ, और ये होता है आपका पी बाई ए के कारण। और उसके बाद हमें इसमें एक और चीज़ लेना है ड्यू टू डेड लोड। तो डेड लोड के कारण यहाँ पे आया था पॉजिटिव, यहाँ पे आया था negative, zero at the neutral axis, positive, negative. ये नेगेटिव वैल्यू वैल्यू जो है वो है two point eight seven three eight और ये है आपकी one point eight three six nine. ठीक है, तो फाइनली इसका हम रिजल्टेंट बना देते हैं। इसका रिजल्टेंट कुछ आया है इस तरह से। ऊपर का जो वैल्यू है ऑलमोस्ट ज़ीरो है, बट थोड़ा सा वो नेगेटिव है, तो हम उसको नेगेटिव दिखा देंगे और थ्रू आउट वो पॉजिटिव है। तो जो आपकी नीचे वाली वैल्यू है वो है five point five three eight five newton per mm square और ऊपर की जो वैल्यू है वो minus zero point zero zero seven nine newton per mm square. ये काफ़ी छोटी वैल्यू है, काफ़ी छोटी सी नेगेटिव वैल्यू है। ठीक है, तो ये ऑलमोस्ट जीरो ही है वो। ये रिजल्टेंट आपका हो गया। ठीक है, तो दूसरा वाला जो कंडीशन था उसमें हमें prestress plus self weight plus live load भी लेना था। तो यहाँ तक तो ये स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम सेम ही होगा, बस लास्ट में इसमें एक और डायग्राम कुछ आ जाएगा जो कि होगा ड्यू टू लाइव लोड। तो हमने कैलकुलेट तो पहले से करके रखा है, ये है अपना three point two nine nine zero newton per mm square और ये हमारा five point one six one three newton per mm square. अब इसका रिजल्टेंट बना देते हैं हम लोग। तो रिजल्टेंट में कुछ नहीं होगा, बस ये जो रिजल्टेंट है इसमें ये लाइव लोड का वैल्यू ऐड हो जाएगा। तो रिजल्टेंट जो है वो है ऊपर के लिए हमारा three point two nine one seven three point two nine one seven newton per mm square, और नीचे ये अप्रोक्सीमेटली थोड़ा जीरो के बराबर ही है, बट जीरो नहीं है, तो उसका वैल्यू है हमारा zero point three seven seven two newton per mm square. ये है हमारा रिजल्टेंट रिजल्टेंट ठीक है। तो होप आपको ये सम क्लियर हो गया, सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप पहली बार विजिट कर रहे होंगे। ठीक है, thank you and happy learning.